hello students, swagat hai aap sabhi ka mere is YouTube channel में। इस video में हम लोग बात करेंगे percentage की। percentage में मैं आप लोगों को पहले ऑलरेडी दो वीडियोस करा चुका हूं, जिसमें मैंने आपको percentage को कैसे फ्रैक्शन में convert करते हैं और कैसे फ्रैक्शन को percentage में convert करते हैं, ये सारी चीज़ें बता दी हैं। इस video के माध्यम से हम लोग ये सीखेंगे कि किस तरीके से हम अलग-अलग फ्रैक्शन को percentage में convert कर सकते हैं। और यहाँ पे मेरा मेन एम रहेगा आपको percentage के कुछ क्वेश्चंस को कराना। तो percentage में कैसे क्वेश्चन आते हैं और कैसे हम उनको सॉल्व कर सकते हैं जल्दी से जल्दी, इस बात पे आज हम लोग discuss करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको थोड़ी सी चीज़ें यहाँ पर जाननी होगी। ओके, तो सबसे पहले हम लोग कुछ फ्रैक्शंस को याद करेंगे। जैसे अगर मैं बात करूँ एक की, तो एक को आप क्या लिखते हैं, हंड्रेड परसेंट लिखते हैं। एक को याद करना है इस चीज़ को, अगर कहीं भी एक हो तो हंड्रेड परसेंट, अच्छा दोनों तरफ से याद करना है। हंड्रेड परसेंट को एक लिख सकते हैं, एक को हम हंड्रेड परसेंट लिख सकते हैं। वैसे ही अगर मैं कहूँ एक बटा दो, तो एक बटा दो को हम क्या लिखते हैं, एक बटा दो को हम पचास प्रतिशत लिखते हैं। एक बटा दो को हम क्या लिखते हैं, पचास प्रतिशत। फिर ऐसे भी याद रखना है कि अगर कहीं पचास प्रतिशत आए तो उसको हम डायरेक्ट एक बटा दो लिख सकते हैं। तो ये याद करने की चीज़ें हैं, ठीक है। अच्छा, याद कैसे करना है, रटना नहीं है, आपको तीन बार चार बार इसे लिखना है। जब आप तीन बार चार बार इसे लिखेंगे अपनी कॉपी में या किसी पेज पर या जैसे भी आप प्रैक्टिस करते हो, तो आपको ये चीज़ें याद हो जाएंगी। ओके, और पाँच पाँच करके याद कर लीजिएगा, आराम से हो जाएगा। अब आते हैं हम एक बटा तीन। तो एक बटा तीन को हम क्या लिखेंगे, एक बटा तीन को हम लिखते हैं तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट। ये बहुत आसान है, एक बटा तीन तैंतीस सही एक बटा तीन, ठीक है, तैंतीस सही एक बटा तीन, एक बटा तीन। अच्छा, यहाँ कहीं कभी कभी ऐसे हो जाता है छियासठ सही दो बटा तीन, तो यहाँ पर आप फंसेंगे। तो आप ऐसे कह सकते हैं कि ये इसका दुगना है, ये इसका क्या है, दो गुना है, मतलब ये हुआ दो बटा तीन का वैल्यू। समझ गए, दो बटे तीन की वैल्यू। तो ये मैं आगे सिखाऊंगा, बट अभी के लिए फिलहाल इतना याद रखिए। अब एक बटा तीन हो गया, एक बटा तीन के बाद हम लोग लिखेंगे एक बटा चार। तो एक बटा चार क्या है, एक बटा चार को हम लिख सकते हैं पच्चीस प्रतिशत। कितना लिखेंगे, पच्चीस प्रतिशत, या फिर पच्चीस प्रतिशत को हम क्या लिख सकते हैं, एक बटा चार। अब आते हैं एक बटा पाँच। तो एक बटा पाँच को हम क्या लिखेंगे, बीस प्रतिशत। अब अगर आपको कंफ्यूजन हो रही है कि ये कैसे हो जा रहा है, तो मैं आपको सिखाता हूँ। एक बटा पाँच, एक बटा पाँच को हम बीस परसेंट कैसे लिख रहे हैं, क्योंकि हमें इसमें सौ से मल्टीप्लाई करना है। किसी भी फ्रैक्शन में सौ से मल्टीप्लाई करके उसे percentage में convert Kiya जा सकता है। तो जैसे ही हम सौ से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये कट जाता है और ये हो जाता है बीस प्रतिशत। सिंपल सी बात है। तो आप फ्रैक्शन में सौ से मल्टीप्लाई करिए और आपको उसका percentage मिल जाएगा। तो ऐसे ही, लेकिन इनको याद रखना है क्योंकि क्वेश्चन के टाइम ये डायरेक्ट आपको यूज़ करने होंगे। एक बटा छः, एक बटा छः का कितना होता है, तो एक बटा छः का जो होता है वो होता है सोलह सही दो बटा तीन, ठीक है, सोलह सही दो बटा तीन परसेंट। फिर आता है एक बटा सात, तो एक बटा सात का कितना होता है, एक बटा सात का होगा चौदह सही दो बटा सात। अब इसे कैसे हम जाने, तो आप सीधा कर दो सौ बटा सात। अब इसको जब आप काटेंगे तो कैसे कटेगा, सौ को फिर भाग लगाना पड़ेगा आपको कितना से, सात से, सात एकम सात, बच गया कितना तीन, उसके बाद कितना उतरा ऊपर से जीरो, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस का यहाँ पर क्या हो जाएगा दो बचेगा। अब ये क्या करेंगे, दो बटा सात लिख देंगे, तो यहाँ पर हो गया चौदह सही दो बटा सात प्रतिशत। एक बटा आठ का कितना होता है, तो एक बटा आठ का होता है साढ़े बारह परसेंट, ऐसे याद कर जाना। एक बटा आठ का कितना होता है, तो एक बटा आठ का होता है साढ़े बारह परसेंट, मतलब बारह सही एक बटा दो परसेंट। तो ये वैल्यू हो गई हमारी एक बटे आठ की। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे और, और कुछ वैल्यूज़ को जानेंगे। इन वैल्यूज़ को आपको ना साथ साथ याद करते चलना है और आप मल्टीपल टाइम इनको लिखो ताकि आपको ये याद हो जाए, क्योंकि जब हम क्वेश्चन बनाएंगे तो इसमें हमें इसका प्रयोग करना पड़ेगा। आते हैं एक बटा नौ, ये बड़ा आसान है, ग्यारह सही एक बटा नौ, ग्यारह सही एक बटा नौ, एक बटा दस, ये तो दस परसेंट होता है, दस परसेंट होता है, यहाँ परसेंट हो जाएगा। अब इसी का अपोजिट अगर हम एक बटा ग्यारह लिख दें तो ये हो जाता है नौ सही एक बटा ग्यारह। देखो यहाँ ग्यारह सही एक बटा नौ, यहाँ नौ सही एक बटा ग्यारह, ये हो जाती है इसकी percentage वैल्यू। एक बटा बारह, एक बटा बारह कितना होता है, तो बारह का पहाड़ा सौ तक आपको जाना होगा, आठ सही एक बटा तीन परसेंट। एक बटा बारह का कितना होता है, आठ से एक बटा तीन। कैसे, तो सौ से जब आप बारह को बारह से भाग लगाएंगे सौ को, तो क्या मिलने वाला है आपको, तो बारह अट्ठे छियानवे मिलेगा। अब कटेगा तो चार बचेगा, तो आठ पूर्णांक चार बटा बारह, लेकिन ये चार बटा बारह कट सकता है, चार एकम चार, चार तीन बारह, ऐसे। तो एक बटा बारह हमें पता चल गया। उसके बाद में हमें क्या जानना है, एक बटा तेरह। तो एक बटा तेरह को हम कैसे लिखेंगे, सात सही नौ बटा तेरह, ठीक है, सात सही नौ बटा तेरह इसकी वैल्यू होती है। एक बटा चौदह लिख कर देखो, तो एक बटा चौदह लिखेंगे तो कितना हो जाएगा, तो सात सही दो बटा सात, ठीक है, सात सही दो बटा सात परसेंट आएगा किसकी वैल्यू, चौदह, एक बटा चौदह परसेंट की, एक बटा सात, सॉरी माफ करिएगा, एक बटा सात परसेंट, क्योंकि यहाँ दो बचेगा ना, तो दो बटा चौदह कितना हो जाएगा, एक बटा सात, हम्म, सात सही एक बटा सात। अब आते हैं हम लोग पंद्रह परसेंट की वैल्यू निकालने। तो पंद्रह परसेंट की वैल्यू निकालेंगे, मतलब सॉरी पंद्रह परसेंट कह रहा हूँ, एक बटा पंद्रह की वैल्यू। तो एक बटा पंद्रह की वैल्यू कितनी होगी, एक बटा पंद्रह की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, पंद्रह से आपको इसको भाग लगाना पड़ेगा, मतलब कि सौ बटा पंद्रह आपको करके देखना होगा। तो यहाँ पर जब हम सौ को करेंगे तो पाँच से पहले काटते हैं, पाँच से काटेंगे तो कितना आएगा बीस और यहाँ आएगा तीन। अब कटेंगे तो कितना आएगा, तीन छः अठारह, दो बटा तीन, यानी छः सही दो बटा तीन प्रतिशत, छः सही दो बटा तीन प्रतिशत। और ऐसे ही आगे जितनी आपको वैल्यूज़ निकालनी है आप निकाल सकते हैं। और सिंपली क्या करना है, आपको सौ से उसमें गुणा कराते जाना है।
ठीक है, तो किसी भी फ्रैक्शन को जब हमें percentage में बनाना होता है तो हम उसमें क्या करते हैं, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं और हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके जो भी काट के मान आता है, पूर्णांक में आए चाहे वो डायरेक्ट कट के आए, आपको उसको लिख लेना होता है percentage में। तो आशा करता हूँ कि ये बात तो आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे, जैसे एक क्वेश्चन को हम लोग कन्वर्ट करके देखते हैं। अब अपोजिट करते हैं, जैसे मान लो कि इतना रहने देते हैं पहले, यहाँ पे आपको दे दिया जाए सोलह सही दो बटा तीन परसेंट, बताइए इसकी वैल्यू क्या है, सोलह सही दो बटा तीन परसेंट। तो आप ऐसे कह सकते हैं कि मुझे सोलह सही तो नहीं बट आठ सही एक बटा तीन परसेंट पता है। ठीक है, तो आठ सही एक बटा तीन परसेंट पता है, मतलब इसी में दो से गुणा हुआ होगा। ठीक है, इसी में दो से गुणा हुआ होगा तो आठ गुना सोलह और दो एकम दो बटा तीन परसेंट, ये आ गया, समझ गए। लेकिन आठ सही एक बटा तीन वैल्यू होती किसकी है, तो आप कहेंगे एक बटा एक बटा बारह की। ठीक है, तो ये दो से मल्टीप्लाई है, मतलब ये दो बटा बारह और दो बटा बारह है, तो फिर क्या हो जाएगा एक बटा छः। ऐसे भी आप कर सकते हो, या फिर आप डायरेक्ट देख लो सोलह सही दो बटा तीन किसकी वैल्यू है, एक बटा छः की वैल्यू। तो हर मान आपको लगभग सेम आना है। मैं समझ सकता हूँ कि आपको हो सकता है ये बातें समझ में ना आई हो, लेकिन याद रखिएगा कि कोई भी percentage जब आपको दिया जाएगा तो उसमें कहीं ना कहीं मल्टीप्लाई छुपा होगा या फिर उसको तोड़ने की ज़रूरत होगी। जैसे मैं आपको दे रहा हूँ पाँच सौ पाँच, पाँच सौ पाँच पूर्णांक पाँच बटा उन्नीस परसेंट, पाँच बटा उन्नीस परसेंट। अब आपको इसको फ्रैक्शन में बदलना है, तो क्या करेंगे यहाँ पर पाँच सौ पाँच पूर्णांक पाँच बटा उन्नीस परसेंट। तो अब हम क्या करें, तो हम इसको दो भागों में तोड़ सकते हैं, पाँच सौ परसेंट प्लस पाँच पूर्णांक पाँच बटा उन्नीस परसेंट। अब आपको पता होनी चाहिए कि ये पाँच पूर्णांक पाँच बटा उन्नीस वैल्यू होती किसकी है, तो अगर नहीं पता है तो निकाल लो, और अगर याद है तो डायरेक्ट पुट कर दीजिए। तो ये क्या होता है, ये होता है एक बटा उन्नीस का मान। ये किसका मान होता है, एक बटा उन्नीस का। कैसे, देखो जब आप एक बटा उन्नीस को percentage में कन्वर्ट कर देते हो तो वो क्या हो जाता है, सौ बटा उन्नीस। अब उन्नीस बचे पंचानवे, बच कितना गया पाँच बटा में उन्नीस रह जाएगा, है ना। तो ये जो है वो है एक बटा उन्नीस। और पाँच सौ को हम क्या लिख सकते हैं, तो पाँच सौ को हम लिखते हैं पाँच। तो पाँच प्लस एक बटा उन्नीस, उन्नीस पच्चीस पंचानवे और एक छियानवे। लेकिन हमें इसे करना नहीं है, हम इसी को ऐसे लिख देंगे पाँच पूर्णांक एक बटा उन्नीस, जो कि है इसका आंसर, है ना। तो इस तरीके से हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। I hope आपको ये बातें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी।
अभी मैंने आपको फ्रैक्शन से percentage निकालना सिखाया और percentage से फ्रैक्शन निकालना बताया। तो आशा करता हूँ कि ये सारी बातें तो आपको अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस बनाने की प्रैक्टिस यहाँ पर करेंगे। जैसे एक क्वेश्चन है मेरे पास कि किसी संख्या को उसके 16 सही दो बटा तीन में जोड़ने पर, क्वेश्चन आप सुन लीजिएगा, मैं कोशिश करूंगा कि उसे सबटाइटल में डाल भी दूँ। आ, किसी संख्या को उसके 16 सही दो बटा तीन, कोई संख्या है x, ठीक है, इसको क्या करना है, इसी के 16 सही दो बटा तीन परसेंट से बढ़ाया जा रहा है, बढ़ाया जा रहा है यानी जोड़ा जा रहा है, ठीक है। सोलह सही तीन परसेंट में जोड़ने पर प्राप्त संख्या जो है, ये जब जोड़ा जा रहा है तो क्या मिल रहा है, प्राप्त संख्या मिल रही है कितनी, five four nine five six, four nine five six. ये है क्वेश्चन। क्वेश्चन फिर से आप सुन लीजिएगा, किसी संख्या को उसके सोलह सही, ठीक है, सोलह सही दो बटा तीन में जोड़ने पर प्राप्त संख्या इतना है, तो वो संख्या क्या है, बस। तो ये कहा जा रहा है कि मान लो वो संख्या क्या है, माना संख्या जो है वो क्या है, x है, x है। अब ध्यान दीजिएगा, इक्वेशन तो हमने बना लिया है। अच्छा, इक्वेशन बनाने में अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप क्वेश्चन को पढ़ते जाइए और लिखते जाइए। जैसे लिखा है कि कोई संख्या x है, तो x को x के 16 सही दो बटा तीन परसेंट में जोड़ दिया गया, जोड़ा गया तो कितना मिला, फोर नाइन फाइव सिक्स। अब बताओ वो संख्या क्या है, तो आपको सॉल्व कर देना है। सॉल्व करने के लिए आपको बॉडमास का अगर रूल पता है तो सबसे पहले क्या होता है, ब्रैकेट के अंदर का काम। ब्रैकेट के अंदर का काम पहले तो हम सोलह सही दो बटा तीन परसेंट को लिखेंगे। तो सोलह सही दो बटा तीन परसेंट का मतलब क्या होता है, सोलह तीन अड़तालीस और दो पचास, यानी जब हम इसको तोड़ेंगे तो ये आएगा पचास बटा तीन गुणा में एक बटा सौ, सौ से भाग लगाते हैं, ठीक है। परसेंट से जब हमें फ्रैक्शन में लाना होता है तो हम सौ से भाग लगाते हैं, तो ये कट जाएगा दो बार में और ये हो जाएगा छः, यानी कि एक बटा छः इसका आंसर होगा सोलह सही दो बटा तीन। या फिर मैंने याद भी कराया था आपको, एक बटा छः की वैल्यू कितनी होती है, सोलह सही दो बटा तीन होती है। तो चलो एक बटा छः तो हमें पता चल गया, और इसको जब x के साथ गुना कराएंगे, इसको जब गुना कराएंगे x के साथ तो ये हो जाएगा x बाई सिक्स, और इसका मतलब कितना है, फोर नाइन फाइव सिक्स, ये है इसकी वैल्यू। अब जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो छः एकम छः एक्स प्लस एक्स बट्टा में छः बराबर चार नौ पाँच और छः। अब आप गुना वगैरह मत करिए, आप सिंपली क्या कर दीजिए कि छः और एक सात एक्स, ठीक है, छः और एक कितना हो गया, सात एक्स, बट्टा में कितना है छः, इधर कितना है फोर नाइन फाइव सिक्स। अब फोर नाइन फाइव सिक्स, अब क्या करिए, अब एक्स को इधर छोड़ दीजिए और फोर नाइन फाइव सिक्स को यहाँ लिख के गुणा करा दीजिए, उसको पलट के, पलट के क्यों, क्योंकि छः ऊपर जाएगा सात नीचे आएगा, तो छः बटा सात, सिंपल। अब इसको काट लीजिए, तो सात से काटेंगे तो कितना आएगा, सात सत्ते उनचास, एक जीरो लगेगा और फिर सात अट्ठे छप्पन। अगर आपको दिक्कत है तो आप ऐसे काटेंगे, सात उनचास छप्पन को जब आप सात से काटेंगे तो सात सत्ते कितना होगा, उनचास, जो कि पूरा कट गया। अब बचा पाँच, तो पाँच को जीरो बार में ले जाओ, जीरो, ये छः है ना, सॉरी छः है, तो सात आठ एक छप्पन, मतलब सात सौ आठ आ रहा है। और सात सौ आठ को जब छः से गुना करोगे तो आठ छः अड़तालीस हो जाएगा और आठ सते छप्पन हो जाएगा। मतलब ओरिजिनल संख्या क्या है आपकी, ओरिजिनल संख्या है छप्पन अड़तालीस। ये तो हो गई लॉन्ग मेथड, यानी ये आपको क्या कहा गया है, लंबी विधि है बनाने की। एक छोटा तरीका मैं सिखाता हूँ। छोटा तरीका ये है कि आपको कितना करना है, तो सोलह सही दो बटा तीन परसेंट को आप एक बटा छः लिख सकते हैं। ठीक है, ये है आपकी मूल संख्या। मूल संख्या मतलब जो ओरिजिनल नंबर है वो मूल संख्या, और ये क्या है, वैल्यू, यानी कि मान। अब ध्यान देना क्या कहा गया है क्वेश्चन में कि यदि किसी संख्या में उसका सोलह सही दो बटा तीन जोड़ा जाए, तो सोलह सही दो बटा तीन का मतलब एक बटा छः, संख्या ये है, इसको इसमें जोड़ दिया जाए तो कितना आ जाएगा मान, सात आ जाएगा। ठीक है, सिंपल, फिर से समझना, संख्या ये है मूल संख्या, और इसमें इसी में क्या जोड़ देना है, सोलह सही एक बटा तीन यानी एक बटा छः को जोड़ देना है। तो सिंपली ऐसे समझो कि छः में कितना जोड़ देना है, एक जोड़ देना है, तो ये आ जाएगा सात। और सात जो है किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, फोर नाइन फाइव सिक्स को, तो फोर नाइन फाइव सिक्स यहाँ पर लिख देंगे। अब सात से जब आप इसको काटेंगे तो ये आएगा सात सौ आठ। आपसे ओरिजिनल संख्या पूछी गई है, ओरिजिनल संख्या छः है और काट के कितना आ रहा है सात सौ आठ। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा फाइव सिक्स फोर एट। ये होता है इसका ट्रिक। फिर से एक, एक और एग्जाम्पल समझते हैं। मान लो कि क्वेश्चन दिया हुआ है कि किसी संख्या में उसका पच्चीस परसेंट जोड़ने पर, किसी संख्या में उसका पच्चीस परसेंट जोड़ने पर, पच्चीस परसेंट मतलब समझते हो, पच्चीस प्रतिशत जोड़ने पर जो प्राप्त संख्या है वो मान लेते हैं हम एक सौ पंद्रह है। एक मिनट, एक सौ पंद्रह नहीं, एक सौ सोलह कर देते हैं। ठीक है, ये वैल्यू मैं बदल भी सकता हूँ बाद में। एक सौ सोलह है, हाँ ठीक है, एक सौ सोलह है। तो बताइए वो संख्या क्या है, ऐसे कर देते हैं। तो ये क्वेश्चन हो गया कि किसी संख्या में, किसी संख्या में उसका पच्चीस परसेंट जोड़ने पर वैल्यू एक सौ सोलह है, तो वो संख्या क्या है। अगर मैं इसको डिटेल में बनाऊं तो डिटेल में बनाने के लिए पहले हमें इसका पच्चीस परसेंट निकालना पड़ेगा। फिर मैं सीधा पच्चीस परसेंट लिखता हूँ। पच्चीस परसेंट का मतलब होता है एक बटा चार। ओरिजिनल वैल्यू हमारी क्या है, चार।
ओरिजिनल वैल्यू हमारी क्या है, चार। अब चार में इसको जोड़ने को कहा जा रहा है, तो जब जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा पाँच, ठीक है, और पाँच यहाँ पे मैं कहा था ना बदलेंगे, एक सौ बीस कर देता हूँ। पाँच का मतलब कितना है, एक सौ बीस, और जब हम एक सौ बीस को काटेंगे पाँच से तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा पाँच दूना दस और ये आ जाएगा चार दूना चार पच्चीस बीस, यानी चौबीस। तो ओरिजिनल संख्या में मल्टीप्लाई कर दीजिए चौबीस से, तो चार चौके सोलह हो जाएगा और चार दूना आठ एक नौ, यानी ओरिजिनल संख्या क्या है, छियानवे है। तो एक छोटा सा क्वेश्चन मैंने लेने की कोशिश की है। आप यहाँ पे देखो कि किसी संख्या में उसका 25% जोड़ने पर 120 हो जाता है, तो वो संख्या क्या है, तो वो संख्या है छियानवे। समझ गए इस बात को, ठीक। अब कुछ और क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे, ये तो ट्रिक था, और लॉन्ग मेथड से बनाना हो तो ये तरीका है आपके लिए। लॉन्ग मेथड से कैसे बनाएंगे ये मैंने आपको बता दिया, और ट्रिक से कैसे बनाएंगे ये भी मैंने आपको बता दिया। अब आते हैं अगला, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि यदि किसी संख्या के, यदि किसी संख्या में उसका छः सही दो बटा तीन घटाया जाए, कोई संख्या है और इसमें से घटाने की बात हो रही है, क्या घटाने की बात हो रही है, उसी का छः सही, छः सही कितना, छः सही दो बटा तीन, छः सही दो बटा तीन परसेंट घटाने की बात हो रही है। तो जो संख्या आ रही है वो संख्या आ रही है छप्पन सत्तर, यानी ये संख्या क्या आ रही है, छप्पन सत्तर। तो अब इसको आप लॉन्ग मेथड से भी बना सकते हैं और शॉर्ट मेथड से भी बनाएंगे। मैं इधर इसे मिटा देता हूँ। चलो तो पहले लॉन्ग मेथड से बनाएंगे, इधर लॉन्ग मेथड से बनाते हैं। कहा जा रहा है कि किसी संख्या में उसका छः सही दो बटा तीन घटाया जाए तो संख्या इतनी होगी। तो पहले तो ये बताओ कि छः सही दो बटा तीन का मतलब क्या होता है। तो आप कहेंगे छः सही दो बटा तीन का मतलब हुआ बीस बटा तीन, और बीस बटा तीन का मतलब कितना हो गया, आ, एक बटा पंद्रह। अब जिनको नहीं समझ में आ रहा है वो आप ऐसे कर सकते हैं, बीस बटा तीन आ रहा है इसको सॉल्व करने पर गुना एक बटा सौ, यानी सौ से भाग लगाएंगे, बीस पंजे सौ और पाँच दिया पंद्रह, यानी ये मान है एक, आ, एक बटा पंद्रह का। तो कहा जा रहा है कि x में से घटाना है x बटा पंद्रह, क्योंकि x में जब आप मल्टीप्लाई करेंगे एक बटा पंद्रह से तो x बटा पंद्रह आएगा, सिंपल सी बात है। तो कितना आएगा, फाइव सिक्स सेवन ज़ीरो, ठीक है। सॉल्व करेंगे तो अगर हम ऐसे सॉल्व करें तो पंद्रह एक कम पंद्रह एक्स माइनस एक्स बटा पंद्रह बराबर कितना, छप्पन सत्तर। फिर क्या करें, तो फिर हम कर देते हैं पंद्रह में से एक गया चौदह, यानी कि फोर्टीन बाई फिफ्टीन एक्स बराबर छप्पन सत्तर। फिर x बराबर कितना, तो x बराबर हो जाएगा छप्पन सत्तर गुणा में ये पलट जाएगा तो पंद्रह ऊपर जाएगा चौदह नीचे आएगा, चौदह से काटेंगे तो कट जाएगा चौदह चौका छप्पन हो जाएगा, जीरो बचा, फिर यहाँ पर चौदह पंजे सत्तर, चार सौ पाँच, और चार सौ पाँच में पंद्रह में मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आंसर आ जाएगा, तो पंद्रह पच्चे पचहत्तर हो जाएगा और पंद्रह चौका साठ हो जाएगा, साठ पचहत्तर इसका आंसर आएगा। ये तो बड़ा लंबा मेथड हो गया। अब मैं सीधा कह रहा हूँ कि आपको घटाने को कहा जा रहा है किसमें से, तो छः सही दो बटा तीन में से। छः सही दो बटा तीन का मतलब कितना होता है, एक बटा पंद्रह, ठीक है। अच्छा, बात हो रही है घटाने की, जोड़ने की नहीं बात हो रही है, बात हो रही है घटाने की, यानी पंद्रह में से आपको एक घटाना है तो कितना आएगा, चौदह, ठीक है। और चौदह की वैल्यू दे रखी है छप्पन सत्तर, ठीक है। जोड़ना होता तो जोड़ देते हैं, लेकिन घटाने को कहा गया है। ये ओरिजिनल वैल्यू है और ये घटा कर आया चौदह, तो जब चौदह से आप इसको करेंगे तो क्या आएगा, चार सौ पाँच, सॉरी चार सौ पाँच आएगा। क्यों, चौदह चौका छप्पन और चौदह पंजे सत्तर, ठीक है। अब ये तो आ गई वैल्यू हमारी, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे किसके साथ, पंद्रह के साथ। तो चार सौ पाँच को जब पंद्रह के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, साठ पचहत्तर। ये इसका आंसर है। तो सिंपल तरीका है क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, मैंने एक ट्रिक से बताया, एक लॉन्ग मेथड बताया। आशा करता हूँ कि आपको ये चीज़ें समझ में आई हो। ओके, तो ठीक है, फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, जिसमें मैं आपको और भी कुछ क्वेश्चंस बताऊंगा और मैं कोशिश करूंगा कि इन क्वेश्चन का जो पीडीएफ है वो मैं आपको प्रोवाइड भी करूं और साथ में आपको यहाँ पर शो भी करूं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको अच्छी लगी है। मेरे पढ़ाने का तरीका कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ उसे लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिएगा, या हर वो इंसान जिसके स-, जिसे मैथ पढ़ने की ज़रूरत है आप उसके साथ ज़रूर इसे शेयर करिएगा। और तो चलिए इन्हीं सब बातों के साथ मिलता हूँ आपसे अगली।